Faculty of art and humanities की बात करें तो बीए यानी कि bachelor of art NEP 2022 के तहत जहाँ पर सीट्स अवेलेबल हैं तो तीन group group A group B group C तीनों ग्रुप में से कोई एक एक पेपर आपको सिलेक्ट करना होगा। 300 सीट्स हैं, तीन साल का छः सेमेस्टर का कोर्स है। ग्यारह हज़ार तीन सौ पचास रुपये पर एनम यानी कि पर ईयर जो है आपको यहाँ पर फीस लगेगी। इंटरमीडिएट या हायर सेकेंडरी टेन प्लस टू जो है किसी भी स्ट्रीम से आपने किया तो बी आप यहाँ पर कर सकते हैं। वहीं पे सेकंड कोर्स है बी एफ ए यानी bachelor of fine arts, sixty seats हैं, फोर ईयर का कोर्स है, eight semester, twenty four thousand six hundred rupees per annum यहाँ पर फीस है इस कोर्स की। ट्वेल्थ पास आप होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से। Bachelor of library and information science, तो यहाँ पर सिक्सटी सीट्स हैं, एक साल का कोर्स है, दो सेमेस्टर यहाँ पर होता है, उन्नीस हज़ार छः सौ nineteen thousand six hundred per annum आपको यहाँ पर फीस देनी पड़ेगी। Graduation in any discipline with forty five percent marks, तो किसी भी स्ट्रीम से आपने ग्रेजुएशन किया हो पैंतालीस परसेंट मार्क्स के साथ तो आप यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। Bachelor of social work sixty seats हैं, तीन साल का कोर्स है, छः semester, nineteen thousand eight hundred fifty rupees यहाँ पर फीस है, ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए। फिफ्थ है bachelor of performing arts music में, तो यहाँ पर फिफ्टी सीट्स हैं, फोर्थ ईयर का कोर्स है यानी eight semester, nineteen thousand six hundred per year यहाँ पर फीस रहेगी। ट्वेल्थ आपने किसी भी स्ट्रीम से किया है तो आप यहाँ पर एडमिशन के लिए ट्राई कर सकते हैं। बात करें फैकल्टी ऑफ साइंस में, तो यहाँ पर बीएससी मैथ ग्रुप की बात करें जो कि एनईपी 2022 के तहत है, तो यहाँ पर अलग अलग कॉम्बिनेशन है कि physics mathematics computer science, physics mathematics chemistry, physics mathematics electronics, तो जो भी आपको जो है कॉम्बिनेशन चाहिए आपको वहाँ पर कॉम्बिनेशन सेलेक्ट करना होगा। तो टोटल 280 सीट्स हैं, तो अलग अलग कॉम्बिनेशन में यहाँ पर फिजिक्स मैथमेटिक्स कंप्यूटर साइंस में 60 है, फिजिक्स मैथमेटिक्स केमिस्ट्री में 60 है, बाकी बाकी कॉम्बिनेशन में 40 40 सीट्स हैं। तो तीन साल का छः सेमेस्टर का कोर्स है, twenty four thousand eight hundred fifty rupees per year यहाँ पर फीस है। Ten plus two with physics mathematics आपका जो यहाँ पर होना चाहिए, minimum fifty percent marks intermediate examination में होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको रखना है कि ट्वेल्थ आप पास हो, पचास परसेंट मार्क्स के साथ पास हो और फिजिक्स और मैथमेटिक्स के साथ पास हो तो आप बीएससी मैथ ग्रुप ले सकते हैं। वहीं पे बीएससी बायो ग्रुप की बात करें तो यहाँ पर भी जो है आपको अलग अलग तीन सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। जूलॉजी बॉटनी केमिस्ट्री में sixty seat, zoology botany microbiology में फोर्टी, जूलॉजी बॉटनी बायोकेमिस्ट्री में फोर्टी, जूलॉजी बॉटनी बायोटेक्नोलॉजी में फोर्टी, जूलॉजी बॉटनी जियोग्राफी में forty, geology botany home science में forty, zoology botany environmental science वाले ग्रुप में फोर्टी। तो टोटल थ्री हंड्रेड सीट्स यहाँ पर बीएससी बायो ग्रुप में है। तीन साल का कोर्स, छः सेमेस्टर का है, twenty four thousand eight hundred fifty rupees per year fees लगेगी। यहाँ पर आपने इंटरमीडिएट फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ पास किया हो और जूलॉजी बॉटनी के साथ पास किया हो, यानी कि इंटर में ट्वेल्थ में जूलॉजी और बॉटनी सब्जेक्ट होना चाहिए। क्लियर, तो ये बात होगी बीएससी की। अब बात कर लें faculty of commerce and management में, तो बीबीए कोर्स है यहाँ पर, बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, तो 120 सीट्स हैं, तीन साल का कोर्स है, छः semester, thirty two thousand eight hundred fifty rupees per year यहाँ पर फीस है। ट्वेल्थ जो है आपने पास किया हो फोर्टी परसेंट मार्क्स के साथ तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बीसीए यानी bachelor of computer application, 120 seats हैं, तीन साल का छः सेमेस्टर का कोर्स है, thirty two thousand eight hundred fifty rupees per year को फीस यहाँ पर है।
इंटरमीडिएट आपने जो है 45 परसेंट मार्क्स के साथ किया हो और मैथमेटिक्स के साथ आपने पास किया हो, ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स भी होना चाहिए, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पर BCom bachelor of commerce 120 seats हैं, तीन साल का कोर्स, छः सेमेस्टर का course, thirty one thousand eight hundred fifty rupees per year fees है यहाँ पर। और यहाँ पर आपने ट्वेल्थ फोर्टी परसेंट मार्क्स के साथ पास कर लिया है तो आप यहाँ पर बीकॉम में एडमिशन ले सकते हैं। वहीं पर एमबीए है, मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, यहाँ पर 60 सीट्स हैं, दो साल का कोर्स, फोर सेमेस्टर का कोर्स है, thirty two thousand eight hundred fifty rupees per year यहाँ पर फीस है। ग्रेजुएशन किसी भी डिसिप्लिन में फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ जनरल ओबीसी और फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ S C S T category के हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर याद रहे कि जो एमबीए में एडमिशन होता है वो सी यू टी PG का एग्जामिनेशन के जरिए होता है, यानी कि यहाँ पर सी यू टी PG का यहाँ पर जो एमबीए के लिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं कंडक्ट करा जाएगा rmlau द्वारा, आपको सी यू टी PG का एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना होगा, उसके बाद फिर आपको यहाँ पर जो है आके काउंसलिंग करवानी पड़ेगी। M B A in finance and control में सिक्सटी सीट्स हैं, M B A in agri business में सिक्सटी हैं, M B A in hospitality management में सिक्सटी हैं, M B A in tourism management में भी सिक्सटी सीट्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो आपको जो है इसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर फीस जो है पर एनम देना होगा। M B A in finance and control के लिए thirty six thousand eight hundred fifty per year, M B A in agri business के लिए thirty six thousand eight hundred fifty, hospitality management की फीस कम है twenty six thousand eight hundred fifty और M B A in tourism management में twenty six thousand eight hundred fifty rupees यहाँ पर फीस पर ईयर आपको देनी पड़ेगी। वहीं पर फैकल्टी ऑफ लॉ में master of law L L M course यहाँ पर अवेलेबल है, सिक्सटी सीट्स हैं, टू ईयर का कोर्स है, four semester, fifty thousand four hundred per year fees होगी, fifty thousand four hundred per year fees है यहाँ पर। L L B three year का या फिर फाइव ईयर का आपने जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ आपने किया है तो यहाँ पर जो है आप एल एल एम में एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद institute of engineering and technology I E T की बात करें तो यहाँ पर computer science and engineering branch में बीटेक में सिक्सटी सीट्स हैं, फोर ईयर का कोर्स है, seventy six thousand six hundred rupees per annum यहाँ पर फीस लगेगी। बीटेक लेटरल एंट्री के जरिए आते हैं, यानी कि सीधे सेकंड ईयर में एडमिशन लेते हैं तो सिक्स ईयर यहाँ पर सिक्स सिक्स सीट्स हैं, ओनली छः सीट हैं, तीन साल का कोर्स होगा। Diploma इन इंजीनियरिंग या फिर बीएससी होनी चाहिए, seventy six thousand six hundred जो है यहाँ पर पर एनम फीस होगी। M Tech full time computer science and engineering में थर्टी सीट्स हैं और वहीं पे एम टेक पार्ट टाइम में computer science and engineering branch में थर्टी सीट्स हैं। जो फुल टाइम की फीस है एम टेक में sixty eight thousand six hundred है, एम टेक पार्ट टाइम में थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड है। वहीं पर आईटी ब्रांच से अगर आप बीटेक करते हैं तो सिक्सटी सीट्स हैं, seventy six thousand six hundred rupees per annum fees होगी। बीटेक लेटरल एंट्री लेते हैं आईटी ब्रांच में तो छः सीटें हैं, छः हज़ार छः सौ रुपये पर ईयर फीस है। एम टेक फुल टाइम करते हैं आईटी ब्रांच से तो तीस सीटें हैं, sixty eight thousand six hundred per year fees है। एम टेक पार्ट टाइम करते हैं आईटी ब्रांच से तो थर्टी सीट्स हैं, थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड सीट्स हैं। वहीं पे electronics and communication engineering branch choose करते हैं तो बीटेक में सिक्सटी सीट्स हैं, बीटेक लेटरल एंट्री में छः सीटें हैं, एमटेक फुल टाइम में तीस सीटें, एमटेक पार्ट टाइम में तीस सीटें हैं। वहीं पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में बीटेक में सिक्सटी सीट्स है, लेटरल एंट्री में छः सीटें हैं, MTech full time mechanical engineering से तीस सीटें हैं, MTech part time mechanical engineering से तीस सीटें हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ब्रांच अवेलेबल है यहाँ पर इसमें एमटेक नहीं अवेलेबल है। सिविल इंजीनियरिंग में भी एमटेक नहीं है और master of computer application MCA sixty seats हैं, fifty eight thousand six hundred per annum यहाँ पर आपको फीस देनी पड़ेगी। यहाँ पर ध्यान रखना है कि आपको जो बीटेक है, बीटेक में एडमिशन के लिए आपको ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो मेंस एग्जामिनेशन होता है वो आपने क्वालिफाई किया हो तो उसके बाद आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करके काउंसलिंग करवा सकते हैं। और वहीं पर एमसीए के लिए भी आपको सीयूटी PG का एग्जामिनेशन देना होगा, उसके बाद यहाँ पर आकर रजिस्ट्रेशन करवा कर आप जो है काउंसलिंग करवा सकते हैं। बात कर लें इंस्टीट्यूट ऑफ फार्मेसी की, तो Diploma इन फार्मेसी में 60 सीट्स हैं, 2 ईयर का कोर्स होता है, sixty thousand four hundred fifty rupees per year fees है। और यहाँ पर बैचलर ऑफ फार्मेसी भी है, 60 सीट्स हैं, 4 ईयर 8 सेमेस्टर का कोर्स होता है, seventy six thousand six hundred rupees per year यहाँ पर फीस होगी। और वहीं पे बी फार्मा में लेटरल एंट्री लेते हैं तो 6 सीटें हैं, 3 साल का कोर्स होगा, आ, जो है यहाँ पर, अ, 6 सेमेस्टर्स होंगे, seventy six thousand six hundred rupees यहाँ पर फीस होगी। वहीं पर RMLU के जो कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेजेस हैं तो वहाँ पर भी जो है अलग अलग कोर्सेज अवेलेबल हैं। राजकीय महाविद्यालय कटरा छुग्गूपुर सुल्तानपुर, तो बीए में 660 सीटें हैं, thirty four hundred rupees per year fees होगी। बीबीए में 60 सीट्स हैं, 15,000 पर ईयर फीस है। बीसीए में 60 सीट्स हैं और 15,000 पर ईयर फीस है। वहीं पर राजकीय महाविद्यालय इतियातोक गोंडा में बीए में 660 सीटें हैं, 3400 फीस है। बीबीए में 60 सीट्स हैं, पंद्रह हज़ार रुपये पर ईयर फीस है। बीसीए में छः सिक्सटी सीट्स हैं, 15,000 पर ईयर फीस होगी। राजकीय महाविद्यालय खंडसा मिल्कीपुर अयोध्या में बीए में 660 सीटें हैं, thirty four hundred rupees per year fees है। वहीं पर राजकीय महाविद्यालय बहराइच में बीए में 660 सीटें हैं, thirty four hundred rupees per year जो यहाँ पर फीस होगी। यहीं पे programme available in university campus and affiliated college both, यानी कि एफिलिएटेड कॉलेज और University Campus दोनों में जो प्रोग्राम अवेलेबल हैं, तो बीपीएड में 50 सीट्स हैं, forty six thousand eight hundred fifty rupees per year fees होगी। MPEd master of physical education forty seats हैं, fifty nine thousand eight hundred fifty per year fees होगी। Master of education MEd में 25 सीट्स हैं, fifty nine thousand six hundred rupees यहाँ पर फीस होगी पर ईयर। वहीं पर programmes running in affiliated college only, यानी कि ऐसे प्रोग्राम जो सिर्फ एफिलिएटेड कॉलेज में चल रहे हैं, तो उसमें बैचलर ऑफ लॉ जो कि 3 साल का कोर्स होता है, एल एल बी 3 ईयर, यहाँ पर जो है 3 इयर्स का कोर्स है, 6 सेमेस्टर का कोर्स है, यहाँ पर फीस की जानकारी नहीं दी गई है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो एल एल बी 3 ईयर करने के लिए आपको ग्रेजुएशन जो है होना चाहिए 45% मार्क्स के साथ। वहीं पर ओबीसी के लिए 42% है और 40% S C S T candidate के लिए, तो जनरल के लिए 45% होना चाहिए, ओबीसी के लिए 42% और एस सी एस टी के लिए 40% होना चाहिए। वहीं पे bachelor of law 5 year की बात करें, एल एल बी 5 ईयर की, तो यहाँ पर इंटरमीडिएट में आपने 45% मार्क्स के साथ पास किया होगा अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, ओबीसी 42% से और एस सी एस टी के लिए 40% का क्राइटेरिया यहाँ पर रखा गया है। तो एल एल बी 5 ईयर में आपको इंटर के बाद ही एडमिशन मिल जाएगा, एल एल बी 3 ईयर में ग्रेजुएशन के बाद आपको यहाँ पर जो है एडमिशन मिलता है। इसके अलावा बहुत सारे Diploma कोर्स हैं, वोकेशनल कोर्स हैं, PG Diploma कोर्सेज हैं, मास्टर ऑफ आर्ट्स जो है डिफरेंट स्ट्रीम में अवेलेबल हैं।